दोस्तों हमारे शरीर में जो नसी हैं यह बहुती महत्तपूर अंग होती हैं खून को एक जगा से दूसरे जगा पर ले जाने का काम करती हैं जो जिन्दा रहने के लिए बहुत जरूरी है लेकिन कई बार कि निकार्णों के जलते हमारी नसी कमजोर पढ़ जाती है जिसकी वज़े से हमें कई तरह की शारीरिक परिशानियों का सामना करना पड़ता है नसं में डर्द रहने लगता है और इनि नसों के दर्द को नरव पेंट कहा जाता है तो आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हूं कि आखे नसे कमजोर क्यों हो जाती हैं नसों में दर्द क्यों होता है, नसों में ब्लॉकिस क्यों आ जाती है और ब्लॉकिस को घरेलो तरीकों से हम कैसे हटा सकते हैं। इन सबी चीजों की जानकारी आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले जा जाए तो भी नसे कमजोर हो जाती हैं कभी कबार शरीर में हार्मोनल इन बैलेंस के कारण भी नसे कमजोर पढ़ जाती हैं शरीर के अंदर किद्नी या फिर डिलीवर अपना सही से काम नहीं करें तब भी नसे कमजोर पढ़ जाती हैं क्योंकि विशैले पदार्थ हमारे शरीर कि नसी कमजोर है क्योंकि blood circulation अच्छे से नहीं हो पा रहा जिसकी वज़े से आँखों के आगे अंधिरा आने लगता है जब भी हम अचानक से उठते हैं या बैठते हैं ऐसा लगता है जिसे शरीर में जान है ही नहीं कमजोरी नसों में बहुत ज़ादा रहती है और दर्द भी रहने लगता है इसकी इमाशरी ने बहुत पसीना आने लगता है नसी कमजोर होनी की स्थिति में blood pressure बढ़ जाता है पेट में भी कई सारी बिमारियां होने लगती हैं जैसे कि अपच, गैस, या फिर यादश्ट कमजोर होना, रात को अच्छे से नीम नहीं आना, शरील में खून की कमी होना, दिल की धड़कन तेज होना भी नसों की कमजोरी के कारण है दोस्तों अगर आपकी नसे कमजोर हो गई हैं, दर्द हो रहा है या फिर ब्लोकेस की समस्या है तो ऐसा नहीं है कि आप इसका इलाज नहीं कर सकते हैं सिर्फ अपने खानपान में बदलाव करके कुछ चीज़ें ऐसी हैं डाइट में शामिल कर लें, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाएं, योगा एक्सोसाइज करें तो ये सारी समस्या हैं आप जड़ से खतम कर सकते हो यदि आपके शरीव में किसी भी नस में कमजोरी आ गई है, या फिर नस दब गई है, या फिर कुछ जगह पर दर्द हो रहा है, तो उस जगह को कभी भी दबाई नहीं, मरोडे नहीं, यहां सूजन आ चुकी होती है और सूजन वाली जगह पर आप क्या कर सकते हैं, बरफ या फिर गरम पानी की सिकाई कर सकते हैं, जिसकी दोरा आपको बहुत अराम भी मिलेगा और वहां की सूजन भी दूर हो जाएगी इसकी लावा आप हलके हलके हाथों से मसाज कीजिए, इतना सोचिए कि आपने टाइट हाथों से मसाज नहीं करनी, बस वो चो तेल लगा रहे हो, वो आपकी बॉड़ी के अंदर जाना चाहिए यदि आपकी नसे regular दर्द रहती हैं, तो आपको वायाम जरूर करना चाहिए, इससे नसों को काफी फाइदा होता है, इसके लिए कुछ योगासन है, प्रानायाम है, जैसे कि आप बस्ते का प्रानायाम कीजिए, नसों के लिए काफी अच्छे होते हैं, और इसके लावा अ सकते हैं, एक महीने से लेकर यानि 45 दिन तक आप इस एलाज को कर सकते हैं, तो इस एलाज को करने के लिए आपने क्या करना है, एक पैन में एक गिलास पानी डाल दीजिये, और इसे गैंस पर रख ओख दिचिए, अब इस पानी में आपको आधे इंच का दाल चीनी का टुक पानी मिक्स कर दीजें, फिर इसके बाद आपने एक बड़ी इलाइची को खुछ करना है, सिर्फ एक बड़ी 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 लेनी है, जो काले तंकी होती है, आपको क्रियाना शॉप पर बहुत असानी से मिल जाएगी, तो आपने खुर्श करके इसी पानी में मिक्स कर दे इसके बाद की आधर हम यो यह इसानी पान और पाराद बसखाली आपना की जूदा, यह अन्ट खली कि फील पर ब्रॉज वत análा कि गासे प्यासा शॉद्शी कर दिजें अब दॉस के यह न करता हैं saud कूंफ कर दिजिए और यहना के अधमाट में और किलास नीचय को यह और म आपने सिर्फ आधा चम्मच गुड इस जो ड्रिंक तयार हुआ है जो ये पीने वाली चीज तयार हुई है इसके अंदर mix कर देना है गुड आपने dark color का लेना है जो हलके पीले रंग का गुड आता है वो नहीं लेना आपने dark color का गुड लेना है और सिर्फ आधा चम्मच इस अगर आपके घर में दो आदमी हैं इसे पीना चाहते हैं तो इसकी quantity को आप double कर दीजिए दोस्तों इसके इस्तमाल से शरीर में blood का flow अच्छे से हो जाएगा आपको कभी भी heart blockage की problem नहीं होगी इसकी अंदर vitamins, protein भरफूर मात्रा में पाए जाते हैं आपके शरीर में इन चीज़ों की कमी कभी हो ही नहीं सकती हड़ियां कमजोर नहीं होगी जोडों में दर्द की समस्या है, पिंलियों में, मासपेशियों में दर्द की समस्या है तो इसके सेवन से आपको बहुत अराम मिलेगा और नसों की कमजोरी भी दूर हो जाएगी तो इस डिंक का इस्तमाल तो आपको करना ही करना है इसके इलावा कुछ खाने वाली चीजों के बारे में बताती हूँ जिसको रेगुलर आपको अपनी डाइट में शामिल जरूर करना है जैसे कि आजकल आपको पता ही होगा जो भी हम खाना खाते हैं उसमें पूरी तरह से निट्रिशन नहीं होते जिसे हमें अलग से लेना पड़ता है लेकिन कुछ खाने वाले सीट्स यानि बीज ऐसी हैं जिनमें अच्छी मात्रा में nutrition होता है पोशिन होता है तो सबसे पहली चीज है अलसी वैसे तो अलसी को सर्दियों के दिनों में खूब खाय जा सकता है लेकिन अब जैसे गर्मिया शुरू हो गई है तो आप क्या करिए सिर्फ एक चमज अलसी के बीजों को एक गिलास पानी में भिगो दीजिए और सुबह आप इन भिगे हुए बीजों को खा लेजिए और उपर से पानी भी पी लेजिए ऐसा करने से ये अलसी के बीज गर्मी नहीं करेंगे क्योंकि इनकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है इसकी इलावा दूसरे सीट्स जैनि बीज की बात करने हो है सबजा यानि जिसे chia seeds कहे जाते हैं और chia seeds का जो nature है तासीर है वो ठंडी होती है आप इसे as it is एक चमच पानी में भी गो दीजी और सुबह इसका 7 कर सकते हैं ये एक जैल के तोर पर बन जाती है और इसमें omega 3 fatty acid जो होता है वो alci से कहीं गुना जादा होता है calcium दूद से जादा होता है iron इसमें पालक से जाता होता है तो आप इस चीज का 7 जरूर की जमियों में बहुत असानी से इसका 7 कर सकते हैं तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको मैंने बताया कि आखे नसों की कमजूरी की कारण क्या है उनके लक्षन क्या है और उनका और उनके छोस्तों से एक दोद्र कर गल को हैं इनका है, बन दो neonका है और सकता है तो साल की मैं खर दोस्तों से ऑखें होता है जा ही कंज profes John